हलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे इस All-in-one चैनल में दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे CGHS से रिलेटेड अपडेट बेसिकली अभी जो लेटेस CGHS से रिलेटेड अपडेट आ रहा है इसमें काफी सारे चेंजिस आये हैं और वो सारे के सारे जो हैं CGHS बेनिफिशरी के लिए बहुत इंपोर्टन हैं दोस्तों इस वीडियो में पूरा आप चेक कर सकते हैं कि जो भी लेटेस अब चेंज आये कई बार क्या होता है कि हमें प्रॉपर रूल्स का पता नहीं होता जिसके वैसे जो वहां पर कंसर्ण ज जाना बहुत जरूरी है कि इवन जो है यह नोटिफिकेशन आये होए होते हैं और कई लोगों को नहीं पता होता और वो अन्नेसेसरी जो है जो ऐसा स्टाफ कहते हैं या जो आलरडी जो काम चल रहा है कि लाइनों में लगके लेने का या जो और जो टाइम बताये गया है उ तो चैनल को आज को सब्सक्राइब करें लकार्या जो है जो नुस्टस आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलतार हैं और साती साथ बैल आई इकन जरून दूदे इभाए दोस्तों इस CGHS specific video में हम बात करेंगे जो medicine देने का process है फिर treatment का process है उन सब के बार में पहले चीज क्या है कि जो waiting period है CGHS medicine लेने का वो उसी दिन जो है अगर आप जितना पहले जाए टाइम था अब जो है दो से दीन तीन दिन के अंदर अंदर जो है वो medicine जो है available होनी चाहिए दूसरी चीज क्या है कि अगर medicine available नहीं है CGHS poly clinic में in that case that medicine should be provided from authorized local chemist अगर आपको medicine poly clinics नहीं मिलती then you can go to authorized poly clinic वो आपको नहीं जाना जो CGHS members है या जो CGHS staff है they will provide the medicine from the local chemist वो local chemist से आपको medicine provide करेंगे तीसरी चीज in case if there is an emergency अगर कोई emergency है और आपको medicine तभी चाहिए है और आपको CGHS का जो staff हो कहते है कि it will be available tomorrow or day after tomorrow in that case you can have an authority slip अगर वो delay कर रहे है एक या दो दिन उस case में आप क्या कर सकते हो आप एक authority slip लेके direct आप उस local chemist सो contact कर सकते हो और वो आप medicine ले सकते हो free of cost ultimately दो ways है एक तो यह है कि local chemist से जो है CGHS staff जाके लेके आएगा और आपको एक दो दिन का time देगा दूसरा आपके city में ही वो local chemist है आपको सिर्फ एक authority slip लेनी है और साथ में जो है सारे medicine के नाम और वो आपको available होंगे इसी तरह से treatment का भी है emergency treatment में आप directly डॉक्टर के पास जा सकते हैं सिर्फ जो है referral लेके उसी दिन आपको जो है treatment मिल सकता है साथ ही साथ अब जो है referral के लिए बार बार आपको polyclinic जाने की जरूत नहीं है एक बार आपको referral मिल गया तो आप वहां पे तीन या चार जो है specialist से बात कर सकते हैं इसी तरीके से बाकी जैसे की treatment of skin और इन सब के लिए भी referral अब easy हो गया है CGHS में और medicine के availability जो की बहुत ही ज़्यादा जरूरी medicine है उसके लिए day to day जो है different-different vendors से और different-different local chemist से बात की जा रही है तो there are many-many updates for CGHS beneficiaries दोस्तों यह थे कुछ important अभी latest CGHS members के लिए update if you like the video please like share and subscribe video ko like जरूर कीजिए share कीजिए और subscribe करना ना भूले thank you for watching this video